नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं VDO Re exam के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि VDO Re exam की परीक्षा को लेकर उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से 26 और 27 को परीक्षा कराए जाने के संबंध में नोटिस जारी किया गया था। काफ़ी लंबे इंतजार के बाद अब ये परीक्षा आप सभी की संपन्न हो गई है। ऐसे में अगर बात की जाए परीक्षा को लेकर कितने अभ्यर्थियों ने परीक्षा को दिया, साथ ही साथ अगर बात की जाए परीक्षा के बाद में कट ऑफ के बारे में कि कट ऑफ आपको कितनी देखने के लिए मिलेगी, पेपर का पैटर्न कैसा देखने के लिए मिला, आंसर की, इसके अलावा और भी बहुत सारी जानकारी जो कि किसी भी परीक्षा के होने के बाद आपको जान लेनी चाहिए, इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। शुरुआत करते हैं वीडियो को लेकर। जिस परीक्षा के संबंध में अभ्यर्थी 2018 से तैयारी कर रहे थे, 2023 के अंदर उनकी तैयारी अब खत्म हुई है। लेकिन परीक्षा होने के बाद सबसे बड़ा सवाल देखने के लिए मिलता है कि इस बार पेपर का पैटर्न कैसा देखने के लिए मिला। और यहाँ पे मेरे पास आप सभी के दोनों ही शिफ्ट के पेपर हैं। आज की तारीख में जो दोनों परीक्षाएं देखने के लिए मिली हैं, उन दोनों की परीक्षाओं के पेपर मेरे पास आप सभी के बीच आ चुके हैं। इन पेपर को लेकर तो आपको बहुत सारी जानकारी मिल गई होगी, लेकिन जो काम की बातें हैं वो हम कवर कर लेते हैं। अगर बात की जाए पेपर के पैटर्न के बारे में, तो ज़्यादातर अभ्यर्थियों के माध्यम से पेपर के पैटर्न को लेकर बताया गया कि जो पिछली बार वीडियो 2018 की परीक्षा देखने के लिए मिली थी, पेपर का पैटर्न लगभग उसके जैसा ही है, पहला। दूसरा, अगर बात की जाए पेपर के लेवल के बारे में, तो अभी तक पेपर जो है वो इजी टू मॉडरेट देखने के लिए मिला है, यानी कि हम किसी भी लैंग्वेज में इसको टफ अभी नहीं कह सकते हैं, क्योंकि आप काफ़ी लंबे समय से किसी सिलेबस की तैयारी कर रहे हैं। 2018 से 5 साल के अंदर उसी सिलेबस पे अगर पेपर आ भी जाए तो वो आपके लिए ज़्यादा टफ नहीं होगा। सेम आपको यहाँ पे भी देखने के लिए मिला। अगर शिफ्ट वन की हम बात करें तो वो भी काफ़ी अच्छा देखने के लिए मिला, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि घर का वेदी लंका ढाई। ये तो इतनी फेमस हो चुकी कहावत कि इसको अगर कोई किसी से भी पूछ ले तो वो भी इसका आंसर दे सकता है। फिलहाल अगर बात की जाए परीक्षा के पैटर्न के बारे में, तो शिफ्ट वन का जो पेपर का पैटर्न था वो बहुत अच्छा पेपर का पैटर्न था, और अगर आप लगातार वीडियो भर्ती की तैयारी कर रहे थे तो आप सभी के लिए पेपर बिल्कुल भी टफ नहीं है, बहुत ही आसान या फिर जिस तरीके का पेपर आना चाहिए था वीडियो भर्ती के हिसाब से लगभग वैसा ही पैटर्न आपको देखने के लिए मिला। अब ये तो बात हो जाती है अभ्यर्थियों के माध्यम से दी गई जानकारी के बारे में शिफ्ट वन को लेकर।
जो अभ्यर्थी आगे परीक्षा देने जाने वाले हैं उनको थोड़ा सा ध्यान देना होगा कि इस तरीके के पेपर के पैटर्न आप सभी से पूछे जा रहे हैं, तो आप इसी से संबंधित क्वेश्चंस को याद करें और ज़्यादा कुछ तो नहीं कर सकते हैं तो ज़्यादा पढ़ने के बजाय दिमाग को रेस्ट भी दें, ठीक है। बाकी जो अभ्यर्थी शिफ्ट वन के पेपर को देकर के आए हैं वो शिफ्ट टू के पेपर को एनालाइज करें और इस बात को समझें कि आपका पेपर टफ था या शिफ्ट टू का, क्योंकि यहाँ पे आप जानते हैं दोनों के बीच में जो भी टफ या इजी होगा उसमें बाद में नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया के माध्यम से पेपर के पैटर्न के आधार पर upsssc आयोग के माध्यम से डिसीजन लिया जाएगा। फिलहाल शिफ्ट वन की अगर बात की जाए पेपर के पैटर्न के बारे में तो अच्छा खासा पेपर का पैटर्न था, ठीक ठाक लेवल हम कह सकते हैं, ज़्यादा टफ नहीं था लेकिन इजी टू मॉडरेट। अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं शिफ्ट टू के बारे में, जो कि शाम वाली शिफ्ट देखने के लिए मिली, उसके अंदर पेपर का पैटर्न कैसा था उसको भी समझ लेते हैं। तो यहाँ पे आप सभी के सामने शिफ्ट टू का पेपर देखने के लिए मिल जाता है और पहले नंबर पे आप सभी के सामने वही क्वेश्चन देखने के लिए मिलता है तड़ाक से संबंधित, जो कि पहले भी कई बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। अगर बात की जाए तो यहाँ पे आप सभी के सामने तद्भव से संबंधित क्वेश्चंस देखने के लिए मिलते हैं। हिंदी में ज़्यादा आप सभी को दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ा होगा किसी भी लैंग्वेज के आधार पर। अब अगर बात की जाए यहाँ पे पेपर के पैटर्न को लेकर, तो ज़्यादातर जिन अभ्यर्थियों से मैंने यहाँ पे वार्ता की उन्होंने कहा कि दोनों पेपर सधे हुए पैटर्न से थे। अगर पेपर के पैटर्न को लेकर हम इसमें भी ये कहना चाहें कि ये पेपर भी आप सभी का वीडियो एग्जाम के हिसाब से इजी टू मॉडरेट है तो गलत नहीं होगा। अगर किसी चीज़ में छात्रों को दिक्कतों का सामना करना पड़ा तो थोड़ा बहुत रीजनिंग उनके लिए थोड़ी दिक्कत वाली देखने के लिए मिली होगी। इसके अलावा किसी और पार्ट के अंदर ज़्यादा उनको परेशानी नहीं हुई है पेपर के अंदर, क्योंकि कई छात्रों का कहना था कि कई बार जब पेपर की तैयारी हम करते हैं और जब पेपर में जाकर पता चलता है कि जो तैयारी की थी उससे थोड़ा सा पेपर उससे ऊपर का जब लेवल आ जाता है तो छात्रों को दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। लेकिन वीडियो भर्ती के अंदर ऐसा नहीं था, जिस लेवल की उन्होंने तैयारी की थी उस लेवल के क्वेश्चन ही उनको यहाँ पर देखने के लिए मिले। अगर मैं छात्रों की बात करूँ तो बाकी आप भी पेपर देकर के आए, शिफ्ट वन को दिया हो या शिफ्ट टू को, आप लोग एनालाइज करके कमेंट करके अवश्य बताना कि आपके लिए कौन सी टफ ज़्यादा देखने के लिए मिली थी, क्योंकि ये कहीं ना कहीं ये आप सभी के माइंड में ये तो होगा ही कि हमारा जो पेपर का पैटर्न था थोड़ा सा टफ था, क्योंकि जब हम किसी परीक्षा में बैठे होते हैं उसका प्रेशर थोड़ा ज़्यादा होता है घर पे आकर दूसरे पेपर को देखने के मुकाबले। अब अगर बात करी जाए ऐसे अभ्यर्थियों के बारे में जो हर परीक्षा में तो बैठते हैं लेकिन उनकी तैयारी का स्तर हमेशा परीक्षा से एक कदम आगे रहता है, जैसे कि ऐसे अभ्यर्थी जो लगातार वीडियो से भी ज़्यादा अच्छी प्रिपरेशन कर रहे थे और उनके लिए जब वीडियो पेपर देखने के लिए मिला तो पेपर के पैटर्न को देखकर छात्र कहीं ना कहीं खुश हो गए और उनको लगा कि ये पेपर उनके मतलब का है और वाकई में फ़ायदेमंद भी है। फिलहाल कुछ अभ्यर्थियों ने इसको लेकर कहा कि उनके लिए तो पेपर बिल्कुल बहुत आसान था और बहुत आसानी से उन्होंने इस पेपर को कर लिया। कुछ अभ्यर्थियों को ईजी लगा तो कुछ को मॉडरेट लगा, लेकिन टफ वाले अभ्यर्थी अभी तक नहीं मिले। अब कमेंट बॉक्स में मिलते हैं तो कमेंट करके बता दीजिएगा। फिलहाल अगर बात कर लीजिए आप सभी के एग्जाम के बाद कट ऑफ को लेकर, क्योंकि सबसे बड़ा सवाल कट ऑफ को लेकर देखने के लिए मिलता है। जब पेपर का पैटर्न हार्ड हो जाता है तो कट ऑफ और भी ज़्यादा कम जाती है, लेकिन जब पेपर का पैटर्न इजी टू मॉडरेट देखने के लिए मिले तो कट ऑफ को लेकर प्रिडिक्ट करना थोड़ा सा मुश्किल होने लगता है, क्योंकि वहाँ पर ज़्यादातर अभ्यर्थियों का अच्छा स्कोर पाया जाता है। फिलहाल आज परीक्षा पहली जो कहने की दिन की परीक्षा वो ख़त्म हो गई है। अभी 27 तारीख की परीक्षा होनी बाकी है। 27 तारीख के बाद में कट ऑफ को लेकर सही तरीके से डिस्कशन हो पाएगा, लेकिन अभी भी अगर हम कट ऑफ को लेकर बात करें तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपने कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए, क्योंकि आपके अटेम्प्ट करने के आधार पर ही कट ऑफ का डिसाइड यहाँ से किया जा सकता है। अगर बात की जाए सेफ, अगर हम कट ऑफ के बारे में जब बात करते हैं तो ज़्यादातर अभ्यर्थियों के माध्यम से जो चीज़ें देखने के लिए मिली हैं, तो मैंने कई अभ्यर्थियों से पूछा कि आपके कट ऑफ अंक कितने देखने के लिए मिले या फिर आपने कितने सही हो रहे हैं, तो कई छात्र मुझे कमेंट करके बताते हैं कि 126, कोई कह रहा है 120, किसी का कहना है 108, तो किसी का कहना है 130। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि अभी ये ऊपर नीचे होने की बजाय यूट्यूब पे मिलाने पे है। जब ऑफिशियल आंसर की आएगी तो जो 110 वाले देखने के लिए मिलेंगे वो स्वतः 100 पर आ जाएंगे। तो अभी कट ऑफ को लेकर अभी हम कह सकते हैं कि अगर आपने एक अच्छे क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए हैं तो आप सभी के लिए अच्छी बात यह है कि आपके ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आ सकते हैं। लेकिन अभी फाइनल कट ऑफ तक जाने के लिए इस बात को हमें ध्यान में रखना पड़ेगा कि 26 और 27 को सभी शिफ्टों को मिलाकर नॉर्मलाइजेशन को जोड़ते हुए उसके आधार पर कट ऑफ बनाई जाएगी, क्योंकि जब तक आप लोग अपने आंकड़े नहीं दे देंगे कि आपने टोटल कितने अटेम्प्ट किए, कितने सही हो रहे हैं, तब तक एक सही कट ऑफ बना पाना संभव नहीं है। तो आप लोग कमेंट करके अवश्य बताइएगा, उसके बाद हम कट ऑफ को लेकर अवश्य बात करेंगे। फिलहाल कितने परसेंट छात्रों ने परीक्षा को छोड़ दिया है, तो कई अलग-अलग सेंटर्स पे ऐसा देखने के लिए मिला। किसी में अगर बात की जाए तो 60% के आसपास उपस्थिति देखने के लिए मिली, तो किसी पे 23% के आसपास देखने के लिए मिली, तो किसी किसी पे अगर हम बात करें 40 या 45 के बीच में देखने के लिए मिली है। क्योंकि 2018 की परीक्षा दोबारा करवाई जा रही है तो बहुत सारे अभ्यर्थी परीक्षा को देने ही नहीं पहुंचे हैं, तो इसका फ़ायदा कट ऑफ के अंदर आपको देखने के लिए मिल सकता है। फिलहाल अभी एक दिन की परीक्षा और होना बाकी है। जब तक आप लोग कमेंट करके बताएं कि आपका स्कोर कितना है, उसके आधार पर विश्लेषण करके कट ऑफ से संबंधित एक और वीडियो बनाया जाएगा और उसी में हम इस मुद्दे पर बात करेंगे। Thank you for watching this video.